हेलो व्यूअर्स, simple foods में आपको स्वागत है। आज हम simple foods में बनाएंगे शाही fruit custard की रेसिपी।
fruit custard तो आप बनाते रहते हैं, इसी तरह का fruit custard आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही मज़े का बनता है, बहुत ही क्रीमी स्ट्रक्चर में बनता है। फिर किस बात की देरी फ्रेंड, चलो ये शाही fruit custard बनाना शुरू करेंगे। फर्स्ट एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन करना नहीं है। अब एक पैन में हम मिल्क पाउडर ऐड कर लेंगे। दो कप जितना मिल्क पाउडर है। ये मिल्क पाउडर ज़रूरी है हम शाही fruit custard बनाने के लिए, इससे ही ये अच्छा सा क्रीमी स्ट्रक्चर में आता है। ये दो कप जितना मिल्क पाउडर है, मिल्क पाउडर को ऐड कर लेंगे और दूध ऐड कर लेंगे इसमें। ये दूध आके बिना गर्म करके रखी हुई है, कच्चा दूध ही है। फुल फैट दूध लेना है, दूध में ज़्यादा पानी नहीं रहना है। अब ये दूध को ऐड कर लेंगे। ये चार कप जितना दूध है, दो कप मिल्क पाउडर को चार कप जितना दूध ऐड कर लेंगे। अभी अच्छा सा बिना लम्स के मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल लम्स नहीं रहना है, इस बात की ध्यान रख लीजिए। हम गैस को नहीं ऑन करे थे, गैस को ऑन करने के पहले ही ये अच्छा सा मिक्स कर देंगे। अब ये अच्छा सा मिक्स हो गया है बिना लम्स के। अब गैस को अब ऑन कर लेंगे। मैं ये मिल्क पाउडर से बना रही हूँ, आपके पास मिल्क पाउडर नहीं होगा तो कोया से भी ये रेसिपी बना सकते हैं आप। दो कप जितना कोया ले लीजिए मिल्क पाउडर के बदले में। गैस के फ्लेम को मीडियम या हाई फ्लेम पे रख लीजिए। अच्छा सा चलाते हुए दूध एक उबल आने तक पकाना है, इस बात की ध्यान रख लीजिए। अच्छा से चलाते रहना है, नहीं तो नीचे से ये दूध जल जाएगा, क्योंकि हम इसमें मिल्क पाउडर डाले थे इसलिए जल्दी ये जलने लगेगा ये, इसलिए आपको चलाते ही रहना पड़ेगा। मैं गैस के फ्लेम को लो फ्लेम पे कर देती हूँ, तब तक हम ये custard को ऐड कर लेंगे। Three by fourth cup custard है ये, मेज़रमेंट देख लीजिए। थोड़ा custard ज़्यादा ही लगेगा क्योंकि हमको ज़्यादा क्रीमी स्ट्रक्चर आना है। अब यही दूध में से थोड़ा सा दूध लेके एक custard में ऐड करके अच्छा सा मिक्स करके रख लेंगे बिना लम्स के। गैस के फ्लेम को ध्यान से रख लीजिए। मैं ये लो फ्लेम पे रखी थी इसलिए मैं custard को मिक्स कर रही हूँ। गैस के फ्लेम को आप मीडियम या हाई पे रखेंगे तो दूध जल्दी ही जल जाएगा। मीडियम या हाई फ्लेम पे रखेंगे तो चलाते ही रहना है। अभी देखो एक उबल आ गया है दूध में। अब इसमें हम एक custard के घोल को ऐड कर लेंगे। एक custard के घोल को ऐड करने के पहले एक बार अच्छा सा मिक्स कर दीजिए, क्योंकि custard पाउडर नीचे रह जाता है। थोड़ा थोड़ा custard डालते रहेंगे और एक साइड से मिक्स करते रहेंगे। गैस के फ्लेम को लो फ्लेम पे रख के custard को ऐड कर लीजिए। सारा custard ऐड करने के बाद अच्छा से मिक्स करते रहना है ये custard अच्छा सा पकने तक। और थोड़ा मैं ये बाउल में थोड़ा custard था तो थोड़ा पानी डाल के मिक्स करके ये पानी को ऐड कर रही हूँ custard के।
अब अच्छा सा चलाते हुए custard अच्छा सा पकने तक पकाना है। देखो अब ये custard अच्छा सा पकने लगा है। अब ये पकने के टाइम हम इसमें चीनी ऐड कर लेंगे। डेढ़ कप चीनी ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पे। आप चाहे तो थोड़ा सा कम ज़्यादा करके चीनी को ऐड कर सकते हैं, मीठे के हिसाब से ये परफेक्ट रहेगा। डेढ़ कप चीनी। मैं चीनी ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करते हुए पकाएंगे custard को, custard अच्छे से पकने तक। दोबारा से custard पकने लगना है, तब तक हम पकाएंगे। अभी custard में मैं वेनिला एसेंस ऐड कर देती हूँ। वन बाई फोर्थ टीस्पून जितना वेनिला एसेंस। ये custard पाउडर वेनिला फ्लेवर का ही है, तो थोड़ा सा फ्लेवर कम लगता है, इसलिए मैं थोड़ा सा वेनिला एसेंस ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो अवॉइड कर सकते हैं। वेनिला एसेंस को डालेंगे तो आइसक्रीम जैसा फ्लेवर बच्चों को भी अच्छा लगेगा। अभी चलाते हुए पकाएंगे custard अच्छा सा पकने तक। देखो ये custard अच्छा सा पकने लगा है, इसी तरह पकना है, बस इतना ही पकाना है। अब गैस को ऑफ़ कर देंगे। ऑफ़ करके छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। थोड़ा ठंडा होने के बाद हमें डीप फ्रीज में रख देंगे दो घंटे के लिए। सोचते होंगे ये custard कितना गाढ़ा है। इस डीप फ्रिज में रखने के बाद और अच्छा से थिक हो जाएगा। अगला प्रोसेस देखेंगे। डीप फ्रिज में रखने के बाद दो घंटे के बाद अगला प्रोसेस देखेंगे। मेरे चैनल पर आप नए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सके। दो घंटे मैं डीप फ्रिज में रख के ये custard को निकाल ली थी। देखो कितना घट हो गया है custard. इसी तरह का स्ट्रक्चर चाहिए हमको। अब नेक्स्ट प्रोसेस देखेंगे। अब एक मिक्सर जार ले लेंगे। ये custard को थोड़ा थोड़ा करके डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये custard को हम ग्राइंड करेंगे तो ये अच्छे से क्रीमी स्ट्रक्चर में आ जाएगा। देखो मैं अच्छे से ग्राइंड करी थी ये custard को। एक बाउल में निकाल लेंगे। इसी तरह थोड़ा थोड़ा custard डाल के हम ग्राइंड करके निकाल लेंगे custard को। अब ज़रूर ट्राई करके देखिए फ्रेंड्स, ये शाही custard को बच्चे तो आइसक्रीम भूल जाएंगे custard खाएंगे तो। देखो उसका क्रीमी स्ट्रक्चर। बच्चों को हम आइसक्रीम देने से इसी तरह fruit custard बना के देंगे तो बच्चे भी पसंद से खाएंगे। हेल्थ वाइज भी हमें इसमें फ्रूट्स डालने से अच्छा है। ये custard रेडी हो गया है, फ्रूट्स ऐड कर लेंगे। यहाँ पे अनारदाना और कटा हुआ केला और ये ग्रीन ब्लैक अंगूर और कटा हुआ एप्पल ऐड कर रही हूँ। आप मन चाहे फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। फ्रूट्स की क्वांटिटी कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। आप मन चाहे फ्रूट को ज़्यादा क्वांटिटी में ले सकते हैं।
आपको पसंद नहीं होगा तो वो फ्रूट को इसमें से निकाल के आपको मन चाहे फ्रूट को ऐड कर सकते हैं। अब ये सारे फ्रूट्स को हम ऐड कर देंगे custard में। ऐड करने के बाद अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। ये fruit custard की थिकनेस थोड़ा पतली हो जाएगी हमें फ्रूट्स ऐड करने के बाद, क्योंकि ये फ्रूट्स में थोड़ा पानी रहता है, इसलिए हम फ्रूट्स ऐड करने के बाद custard की थिकनेस थोड़ा चेंज होती है। और इसमें कटे हुए बादाम और काजू ऐड कर लेंगे, और चाहे तो पिस्ता, खजूर, आप मन चाहे ड्राई फ्रूट्स ऐड कर ले सकते हैं। अभी काजू बादाम ऐड कर देती हूँ, दोबारा से मिक्स कर देंगे। इसी तरह आप custard बना के रख ले सकते हैं। custard को बना के डीप फ्रिज में रख दीजिए, कब मन चाहे तब थोड़ा सा custard काट के मिक्सर जार में डाल के ग्राइंड करके उसमें फ्रूट्स ऐड करके सर्व कर सकते हैं। custard बना के आप सात दिन तक रख के ये प्रोसेस कर सकते हैं। डीप फ्रिज में रखना है, इस बात की ध्यान रख लीजिए। देखो बनके तैयार हो गया है हमारा shahi fruit custard. ऊपर से अनारदाना और थोड़े से चेरीज डाल के डेकोरेशन कर दीजिए। ठंडी का मौसम जा रहा है, गर्मियों का मौसम शुरू होने लगा है। गर्मियों के मौसम में आप भी ये fruit custard को ज़रूर ट्राई करके देखिए। सिर्फ टेस्टी नहीं, हेल्थी भी है। फिर किस बात की देरी फ्रेंड्स, आप भी ये shahi fruit custard को ज़रूर ट्राई करके आपको कैसी लगी कि रेसिपी मुझे कमेंट करके बता दीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.